ऐसे मूह लटकाने से करजा उतर जाएगा अब दर्माजा खोल तो तो देखा देख अपने लोन का अमाउंट मांगना गलत नहीं है लेकिन दिन रात फोन करके घर पे आके बत्तमीजी करना कुंडा करदी करना आउदत बन गई है तू जानता है मैं आर्मियों ऑफिसर फिर से तेरा मनूस चेरा इस एरिया में कहीं दिखा ना जार गोली भीजे में फैक्सा है फैक्सा है सर्थ क्या तरीका है खुद पर कंट्रोल नहीं है क्या बूल गए तुम्हें एक मिलिटरी ट्रेनिंग आफिसर हो और तुम्हें प्रोटोकोल से चलना होगा शुक्र मनाओ किसीने तुम्हारी मारपीट का वीडियो नहीं बनाया क्यों इतने जजबाती हो जाते हो वो मामुली सा सब इंस्पेक्टर मुझसे सवाल गर रहा है फैक्स से तुम्हारी फोटो और कंप्लेंट भेजी है इस साल की तुम्हारी यह साथ भी सौरी है यू मेभी फिजिकली फिट बट साइकोलोचिकली यह टोटली अन्फिट मैं तुम्हें चे हफते का टाम दे रहा हूं इतने टाइम में गवर्मिंट ऑदराइज साइकाट्रिस से कंसल्ट करो एंगर मैनेजमेंट सेशन अंदर तो चल बहुत मामी मिलेंगी जी हां आपकाट साथ बजाए हैं अपने भांजे को कह रहा हूं यह लो कौन है इनका अपॉइंटमेंट यह बुडनेम सर अभी मन्यू डॉक्टर रतिदेवी अभी आई नहीं है आप वेट कीचिए रतिदेवी जरूर यह उनी सो पच अप लिवर में पेन हो रहा है सुसु आ रही है किसी से मार खा क्या है कोई प्रॉब्लम नहीं कोई भी प्रॉब्लम हो तो बताईएगा जोड़े जोटी बात पे घुसा आता है मुझे देड़ पसली का इंसान पहले जोर से बोलना तो सीख ले तेरे साथ पुष्टों में से किसी ने गुसा नहीं किया होगा मुझे शेंडी लगा रहा है मैं देड़ पसली लगता हूँ तो क्यों इंसान नहीं हो हो देखिए बाई सब चिलाईए मत भर-भर आके गिर मैं टीबी का मरीज हूँ तू सौ साल जियेगा मैं कल कपर में जाओंगा यही करा चारा है तू मिटी के खिलोने से भी नाजुक हैं आप ज्यादा हिलेंगे तो बिखर जाएंगे मैं कोई खिलो ना हूँ जो हिलूँगा तू बिखर जाओंगा तुझे मैं अपनी पावर मैं तुझे डालूंगा मैं तुझे फा डालूंगा तुझे पता नहीं है कि अगले छे हथे के फोर में एक साथ लाई है डॉक अभी आगले की चटके में सब किसा इंगे करेंगी तो मजात तो नहीं कर रहा है जाए यहां यह कूछरी कि शुट्टी लेने वाला हूँ रती देवी और कौन? विंटेज मोडल. अश्टर, इसका नाम अभि मन्यू है और आपको इसका गुस्सा शांत करना है. लगता है कान फ्यूज है. डॉक्तर, इसका नाम अभि मन्यू है, बात बात पे गुस्सा करता है, आपको इसे ठीक करना है. डॉक्तर जारना पोचना छोड़ो पेशन करने दो यह एंटीक पीश तो बाई निकली चल बैट जा चल सफाई तो ऐसे कर रही है जैसे बहुत बड़ी डॉक्तर है मैडम यहाँ दो मेंटल पेशन्स आये हैं लगता है जटका देकर ही ठीक करना होगा अरे भापरे नाम सुनके लगा पुराने जमाने का टेलिग्राम होगी पर यह तो लेटेस स्टाइल की इंस्टाग्राम निकली यह मेरा परसनल ओपिनियन है बांजे तेरी मामी मिल गई आप में अभी मेन्यू कौन है जो आपके सामने बैठा है छे फुट का हट्टा कट्टा गबरू हेलो अभी मेन्यू आप अपनी सारी रिपोर्ट्स लाए हैं स्कूल या कॉलेज किसका रिपोर्ट काट चाहिए लगता है आपको गुसा बहुत इंस्टेंट कॉफी से फास्ट थोड़ा आगे आईये टेल मी डियर रती शायद आप नर्वस जल्दी हो जाते हैं आपको कैसे पता है मुझे इसका इलाज भी पता है इलाज कैसा मेरी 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 में बिजली के जटकी देने के राइधी है इंडिरेक्ली ये मुझे बाहर मि कर रहा हूं तो बताओ भी मन्यो आपको किन बातों पे गुस्सा आता है अन्याय होते देखता हूं तो बहुत गुस्सा आता है मुझे और वो लोग जो अन्याय का तमाशा जिन्दा लाश की तरह देखते हैं न उन्हें मैं कोमा पेशन कहता हूं और तुम चाहती हो कि मैं गुस्सा भूल कर कुमा पेशन बन जाओं मैं जैसा भी हूं ठीक हूं अन्याय देखके गुस्सा करना गलत नहीं लेकिन उसे मारना गलत था क्या सही और क्या गलत है तुम से सीखने की ज़रूरत नहीं है मुझे मैंने ही कह रही कि गलत है आपके ऑफिसर को गलत लगा और अब यह आपको मेरे पास भोगगा कोई चाहिस नहीं यह बस एक फ só allowty तो यह आना मेरी मजबूरी मेरे पास भी option नहीं यह यह इक फॉमलेटी है यह मेरे छह हफते के फॉर्म्स है ये भी एक फॉर्मालिटी है, तुम बस इन पर साइन कर दो, ये फॉर्मालिटी पूरी हो जाएंगी, और मैं यहाँ से चला जाओंगा, जब सब कुछ फॉर्मालिटी ही है, तो अभी मन्यों बिना आपकी मेंटल हेल्थ चेक के ये पेपर्स में साइन नहीं कर सकती, मैं मेंटल दिखता हूँ, बाहर बैठे पागल के जैसा, ऐसा तो मैंने नहीं कहा, पर आपकी हरकतों से वही लग रहा है, तुम्हें लाइफ का एक्सपीरियंस है ही कितना, क्या देखा है लाइफ में, किताब के चार पन्ने पढ़ ली है, तो क्या मेरी लाइफ पढ़ ली तुमने, मेरी लाइफ की प्रॉब्लम्स का अंदाजा है, मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस जानती हो तुम, तुम मुझे कर ही नहीं सकती हो, चुपचा पेपर्स पर साइंग करो. तुम एक अच्छे ट्रेनर हो, अपने केडिट्स को अच्छे ओफिसर बनाते हो. इंसान भी ठीक ठाक हो, लेकिन गलत बातों पर रियाक्ट करते हो. इस वक्त गुस्सा मुझे भी आ रहा है, तो इसका मतलब यह तो नहीं कि मैं तुम्हारे पिटाई कर दू? तुम्हारे अक्याडमी नहीं, कि मैं तुम्हारे ओरर्स मानू. अगले छे हफ्तों तक मेरे पास्कॉले स्टूड़न की तरहा आना, फिर मैं इसमें पक्का साइन कर दूँगे, जिस तिन भी तुम एक घंटा बिना गुस्सा की यह बात करोगे, मैं इस फॉर्म पर साइन कर दूँगे, अच्छे स्टूड़न की तरहा डेली अटेंनेंस इसे रखो, जब यह गुस्सा आए इसे दबाना और दस तक की गिंती करना, गुस्सा भाग जाएगा, इस बार थोड़ा कम कर दीजे ना, इतने कम में काम नहीं होगा, थोड़ा एड़िस कर लीजे, फाइल से चार पन नहीं तो फाइल से चार पन नहीं तो इसके लिए बहुत स्यादा पैसा है सर, पाँच सब इंस्पेक्टर केस पर काम कर रहे हैं, आप पे किसी तरह की आँच नहीं आएगी, क्या बात है सर, गलत काम करने में हिचक हो रही है, काम हो जाएगा, मतलब डील होके ना सर, भाई को बोलो, शुक्रवार बारा बजे से पहले पैसे मेरे अकाउंट में डाले, ओके सर, परना आप बेफिकर रहे हैं सर, आज तुम्हारा फर्स सेशन है, ये बताओ सबसे ज़्यादा क्या पसंद है, तुम से पूछ रही हूँ, खुछ बताओगे की नहीं, तुमने कहा था न, एक घंटे तक गुस्सा कंट्रोल करो, तो तुम पेपर्स पसाइन कर दोगी, तुम बोलती रहो, मैं तो चुपी र ठीक है, अब मैं बोलूँगे और तुम सुनोगे, देखो अभी मन्यू, हर इंसान अपने चारों और होने वाली घटनाओं पे रियाक्ट करता है, अगर वही इंसिदेंस बच्पन में देखें और वो रियाक्ट नहीं कर पाता, तो गुस्सा अंदर ही अंदर पनपने लग क्यों? अपनी सिस्टर से मिलने, जो इस फोटो में है वो तुमारी सिस्टर है, वहां क्या करती है वो? वो हुमन राइट अक्टिविस्ट है, फ्रेंच सिटिजन, नाम क्या उनका? सरोजा देवी, ओ, सरोजा देवी, नाइस, उनकी शादी हो गई है क्या? ये सब क्यों ग्रेट, तो अब तुम्हारा मकसद है मेरा गुस्सा भागाना, मेरा मकसद है इस देश से भाग जाना, कितना अजीब इत्तफाक है, है ना? मान लो, तुम चांदनी चौक में रहती हो, और तुम्हें वहां से डिफेंस कॉलनी जाना है, ट्राफिक के बीच में गुस्सा आ मैं फॉरण में रहूंगा, एक सेकंड भी गुस्सा नहीं करूंगा, क्योंकि वहां इतना ट्राफिक होता ही नहीं है, यही एक तरीका है मेरा गुस्सा भगाने का, सरुजा देवी से सेटिंग करा दो न, यह क्या पकवास कर रहे हो, मैं यहां पर रेंग डॉक्टर हूँ, कोई मानिष्ट ब्यूरो नहीं शलाती हूँ, तुम्हें गुस्सा नहीं करना है, मेरे गुस्से को रोकना है, और तुम, इसे स्ट्रेस बॉल कहते हैं, जब भी गुस्सा आए, वन टू टैन काउंट करके इसे प्रेस करो, गुस्सा छू हो जाएगा, मेरी डॉक्टर ने जब रहा है किया ना, कैश जमान, दर्वाजा बन कर, क्या बात है, आज मस्त महकार ही है, कौन से होटल समंगवाया, अपने अकिम भाह के ढाबे से, एक दिन में कितना कमाता होगा, यही कोई 40,000 छाप लेता है, इतना कमा के भी हमें हिस्सा तक नहीं दिया, सिर्फ आपके चिकन में एक्स्टा मसाला डालता है, उसे यहां बुलाते हैं और उसमें मसाला बढ़ते हैं, फिर हिस्सा देगा, सुन, तू बाहर जा, सर, हमारा काम कर दिया, है, मुझे बेवकूफ समझता है, बिना पैसे दिये मुझसे काम करवाया, सर, आपके अकाउंट में पैसे डलवा चुका हूँ, आपको मैसे जा गया होगा, हाँ, मैसे जाया था, और उसके ठीक 5 मिनट बाद, पैसे निकल भी कहे, सर, मुझे कहानिया सोना रहा है, हमने अपनी तरफ से अमाउंट डलवा दिया, हमारा काम पूरा हुआ, पैसे कहां गया, वह आप देखो, हाँ, बोलिये सर, अरविन, अभी-अभी मेरे अकाउंट से 25 लाख रुपय गायब हुए, ये क्या कह रहे है, सर, हैकस ने पूलिस वाली के अकाउंट में डाकर रहा हुआ, सर, मुझे कंप्लेंट फॉरवर्ट कीजिए, मैं भी ट्रेस करता हूँ, कंप्लेंट नहीं कर सकता, इंकम का सोस नहीं पता सकता, सीकर्ट अकाउंट, बात समझो, ठीक है, अकाउंट के डीटेल भेजिए, मैं भी कुछ करता हूँ, कुछ पता लगा, ट्रेस का लिया, सर, ये रहा उसका फोन नंबर, आईपी एड्रेस भी ढूंड लिया है, वो इसी शेहर में है, कॉल लगाओ, कनेट करो, सर, हालो, है, बहुत जिगर है तुझ में, पुलिस ऑफिसर का अकाउंट है किया, 24 घंटे का टाइम दे रहा हूं तुझे, मेरे अकाउंट से उड़ाए 25 लाख रुपया चुपचाप मेरे अकाउंट में वापस कर दे, तुम तो पुलिस ऑफिसर हो ना, अगर तुम में जिगर है तो मुझे डिरेक्ली अरेस्ट करके दिखाओ, जेल रहा है मुझसे, बल्ला वरन में रहता है ना, आ रहाओ मैं, घसीट कराऊंगा तुझे, मैं पल्ला वरन में हूँ, अपने साइबर क्राइम एक्सपोर्ट से कहो, स्क्रीन रिफ्रेश करें, फिलहाल मैं कहा हूँ, पॉनिचेरी, एक बार भिर से रिफ्रेश करो, मेरा लेटिस्ट लोकेशन बताओ, कडलूर, कोई आधे सेकेंड में पॉनिचेरी से कडलूर पहु पैसे, फोन काटने तक हर सेकेंड तेरी सेविंग अकाउंट से दस हजार रुपे कम होते जाएंगे, मजाग समझ रखा है, तेरा बैलेंस कम है, फोन चलती काट,